नमस्कारम सत्कुरू, योग पुरुषों और स्त्रीयों के लिए कैसे अलग है? स्त्री होने के नाते हम अपने पीरियर्ड्स यानि मासिक धर्मे साधना को अच्छे से करने के लिए क्या कर सकते हैं? अगर आप पारंपरिक योग सिस्टम को देखें, तो ये मूल रूप से पुरुष के शरीर के लिए बनाया गया है। उन्होंने स्त्री के शरीर के बारे में नहीं सोचा क्योंकि उन दिनों स्त्रीयों कभी साधना करने नहीं आती थी। उनका आना संभव नहीं था। कई कारणों से शारेरिक कारण, समाजिक कारण, बाकी की चीजों की तरह, क्योंकि तब योग स्टूडियो में नहीं सिखाया जाता था, ये कोई गुरू कहीं किसी गुफा में, किसी पहाड पे या जंगल में सिखाता था, उन दिनों एक स्त्री वहां नहीं जा सकती थी, तो ज़्यादा तर नभ्य प्रतिशत योग प्रकरियाई पुरुष के शरीर के हिसाब से बनाई गई थी ना कि स्थरी के शरीर के हिसाब से तो कई तरह के योग जो आज लापरवाही से सिखाए जा रहे हैं, स्तिरी के शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं, अगर ठीक से सिखाया ना जाए तो, जो आसन आप सीख रहे हैं, उनमें से एक मयूर आसन है, क्या आपको बताया गया है कि मयूर आसन ना करें? क्योंकि ये आपके रहे ठीक नहीं है, ये एक मोर आसन है, मोर नी आसन नहीं, तो इस तरह से कई पहलू है, उनमें से कुछ भौत ही, भौत इक पहलू है, कुछ जादा सुक्षम है, पर ऐसे पहलू मौजूद है, कुछ चीजे हैं जो एक महिला को नहीं करनी चाहिए बिल्कुल नहीं कुछ चीजे हैं जो उसे किसी विशेश समय पर नहीं करनी चाहिए तो स्त्रीयों को क्या बिल्कुल नहीं करना चाहिए आमतोर पर ईशा योग में हमने उन चीजों की बात भी नहीं की है बस मयूर आसन और कुछ दूसरी चीज़ों के अलावा जिनके बारे में आप नहीं जानते भ्रह्मचारियों को हम कुछ चीज़े सिखाते हैं जो दूसरों के लिए जरूरी नहीं है तो किसी विशेश समय के दौरान आपको क्या नहीं करना चाहिए ये हर स्त्री के मताबिक बदलता है ये अलग-अलग हो सकता है हर स्त्री उनकुछ दिनों में एक ही तरह की परिशानी से नहीं गुजरती कुछ स्त्रियों के लिए उनका पूरा जीवन फुलट-फुलट हो जाता है कुछ त्रियां इससे ऐसे गुजरती है कि उनके मानसिक या शारेरिक सिस्टम में ज्यादा परिशानी नहीं होती इसलिए कोई व्यक्ति कैसा है इसके अधार पर हमें छोटे-छोटे बदलाव करने होंगे पर अगर हम कोई ऐसी चीज़ कर रहे हैं जो बहुत बलपूरवक है अगर हम कोई ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसकी प्रकरती बलपूरवक है तो उन दिनों वो अभ्यास ना करना ही अच्छा है क्योंकि कोई भी जोर लगाने वाली गतिविदी शरीर और मन में चडचड़ापन पैदा कर सकती है क्योंकि उस समय स्वभाविक रूप से शरीर एक तरह का आराम और एक तरह की शांती की तलाश करता है ना कि कोई उत्तेजित गतिविदी कुछ दूसरे पहलू है जो आसन से ज़ादा क्रिया जैसे हैं अगर आप आसन बहुत आराम से करना सीख गए है तो सब कुछ करना ठीक है अगर आप वहां तक नहीं पहुँच पाए है तो कुछ चीजें ना करना ही भेतर है पर अगर आप आसन ठीक से करते हैं तो आपकी पीरेट्स की परिशानी बिलकुल खत्म हो जानी चाहिए अगर आपकी साधना ठीक है तो कम से कम दर्द, एठन और ऐसी चीजें पूरी तरह सिकायब हो जानी चाहिए अगर साधना के बाद ये चीजें बढ़ गई है तो तीन महीने इंतजार करें तीन महीने बाद भी अगर ये कम ना हो तो हमें ये फिर से देखना होगा कि आप साधना कैसे कर रहे हैं जो आप कर रहे हैं शायद वो ठीक हो पर आप उससे कैसे कर रहे हैं हमें इस पर ध्यान देना होगा क्रिया के मामले में काफी नियम होते हैं आसनों के मामले में जादा नियम नहीं होते कुछ ऐसे अब भ्यास हो सकते हैं जो शरीर के आसन भी है और क्रिया भी, उनके बारे में आपको वाकई साफधान रहने की ज़रूरत है। ये बहुत जरूरी है कि ये व्यक्तिकत हो, ऐसा कोई समान्य नियम नहीं है, पर आम तौर पर ईशायोग के रूप में सिखाये जाने वाले सभी अभ्यास किये जा सकते हैं, वे सभी ठीक हैं, कपाल भाती के अलावा बाकि सब ठीक हैं, आप इन्हें कर सकते हैं।